साथियों कोरोना के खिलाब इस समय बहुत बड़ी लड़ाई देश के डॉक्टर और हेल्थ वरकर्स लड़ रहे हैं। पिछले एक साल में उन्हें इस बिमारी को लेकर हर तरह के अनुभव भी हुए हैं। हमारे साथ इस समय मुंबई से प्रसिद्ध डॉक्टर सशांग जोसी जुड़ रहे हैं। डॉक्टर सशांग जी को कोरोना के इलाज और इस से जुड़ी रिसर्च का बहुत जमिनी अनुभव है। वो इंडियन कॉलेज ऑफ फिजिशन्स के डीन भी रह चुके हैं। आईए बात करते हैं डॉक्टर सशांग से। नमस्कार डॉक्टर सशांग जी। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे आपसे बात करने का अवसर मिला था। आपके विचारों के इस पष्टा मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मुझे लगा देश के सभी नागरिकों को आपके विचार जानने चाहिए। जो बाते सुनने में आती हैं उसी को मैं एक सवाल के रूप में आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। टॉटर शशांक आप लोग इस समय दिन राग जीवन रक्षा के काम में लगे हुए हैं। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप सेकंड वेव के बारे में लोगों को बताएं। मेडिकली ये कैसे अलग हैं और क्या-क्या सावधानी जरूरी हैं। धन्यवाद सर ये दूसरी बाड आई है। ये टेजी से आई है। तो जितनी पहली बाड़ती उससे ये वाइरस ज्यादा तेज चल रहा है। लेकिन अच्छी बात ये है कि उससे ज्यादा रफ्तार से रिकवरी भी है और मुत्युदर काफी कम है। इसमें दो-तिन फरक है। पहली तो ये युवावों में और बच्चों में भी थोड़ा दिखाई दे रहा है। उसके जो लक्षण हैं। पहले जैसे लक्षण थे सा है। पर उसके साथ थोड़ा गंद जाना, स्वाच चला जाना ये भी है। और लोग फुड़े भाईबीत हुए हैं। भाईबीत होने की बिलकुल जरूरत नहीं है। 80-90 प्रतिशत लोगों में इसमें कोई भी लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। ये म्यूटेशन, और ये वाईरस आते जाते रहता है। तो यही अलग-अलग लक्षण हैं। और मिडिकली हमको सतर करेना चाहिए। एक 14 से 21 दिन का ये COVID का टाइम टेबल है। इसमें वईद्य की असला लेना चाहिए। डॉक्टर शजांक, मैरे लिए भी आपने जो एनालेसिस बताया, कोविड के ट्रीटमेंट के बारे में भी आप लोगों को जरूर बताएं। हाँ सर, क्लिनिकल ट्रीटमेंट लोग बहुत देरी से चालू करते हैं। और अपने आप बीमारी से दब जाएंगी ये भरोसे पे रहते हैं। और मोबाइल पे आने वाले बातों पे भरोसा रख और अगर सरकारी दीव हुई सूचना का पालन करें तो ये कठनाई का सामना नहीं आता है। तो कोविड में जो ट्रीटमेंट क्लिनिकल प्रोटोकॉल है उसमें तीन प्रकार की तीवरता है। हलका या माइल्ड कोविड, मध्यम या मॉडरेट कोविड और तीवर कोविड जो CR-Covid बोलते हैं इसके लिए है तो जो हलका कोविड है उसके लिए तो हम oxygen का monitor करते हैं, pulse का monitor करते हैं, उखार का monitoring करते हैं, उखार बढ़ जाता है तो कभी-कभी पेरसेटमॉल जैसी दवाई का इस्तमाल करते है और अपने डॉक्टर से संपर करना चाहिए जो moderate COVID होता है मध्यम COVID होता है या तीवर COVID होता है तो वैद्यकिया अपने डॉक्टर के साथ संपर करना बहुत जरूरी है सही और सस्ती दवाई अवैलेबल है जिसमें steroid जो है ये जान बचा सकती है जो inhalers दे सकते हम टैबलेट दे सकते हम और उसके साथ ही पराणवायू जो oxygen हो देना पड़ता है और इसके लिए छोटे-छोटे इलाज है लेकिन अक्सर क्या हो रहा है कि एक नई experimental दवाई है जिसका नाम है Remdesivir ये दवाई से एक चीज़ जरूर होती है कि अस्पताल में 2-3 दिन कम रहना पड़ता है और clinical recovery में थोड़ी से उसकी एड़ होती है ये भी दवाई कम काम करती है जब पहले 9-10 दिन में दी जाती है और ये 5 दिन गिनी पड़ती है तो ये लोग जो दोड़ रहे Remdesivir के पीछे ये बिलकुल दोड़ना नहीं चाहिए ये दवाई की थोड़ा काम है जिनको oxygen लगता है प्राणवाई oxygen लगता है जो हस्पताल में भरती होते है और डॉक्टर जब बताते हैं तब ही लेना चाहिए तो ये बहुत जरूरी है सब लोगों को समझना हम प्राणायम करेंगे हमारे शरीर के जो लंग से उसको थोड़ा expand करेंगे और जो हमारी खून पतली करने वाली जी injection आती है जिसको हम ही parent मोलते है ये छोटी छोटी दवाईय देंगे तो 98% लोग सर ठीक हो जाते है तो positive रहना बहुत जरूरी है treatment protocol वईदय के सिल्ले से लेना बहुत जरूरी है और ये जो मंगी मंगी दवाई है उसके पीछे दोड़ने की कोई जरूरत नहीं है सर अपने पास अच्छे इलाज चालो है प्राणवाई oxygen है ventilator की भी सुहिया है सब कुछ है सर और कभी-कभी ये दवाई यदि मिल जाती है तो योग ये लोगों में ही देनी चाहिए तो इसके लिए बहुत भ्रह्म पैदा हो है और इसलिए ये सपश्टिकरन देना चाता हो सर कि अपने पास world की सबसे best treatment available है आप देखेंगे कि भारत में सबसे अच्छा recovery rate है आप यदि compare करेंगे ये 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 अमेरिके वहाई से भी हमारे हां के treatment protocol से मरीज ठीक हो रहे है सर डॉक्टर सेशांग आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर सेशांग ने जो जानकरिया हमें दी वह बहुत जरूरी है और हम सब के काम आएगी